कि अब दो नबश्कार आधा वेबसाट विगेटर्स डॉट कॉंप के और दोस्तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि येट पैक प्लगिंस के किस तरीके से खाइदे हुते हैं हमारे वेबसाइट के लिए और ये जो है प्लगिंस आपके वेबसाट के लिए किसी खाइद कि देवन है तो आजने वाले वीडियो में हम आको सारे के सारे में वालुमाद आपको बताएंगे आपको जयना है मैं जाता हूँ डैशबोर्ड में और आपको जाना है येड़ नीव अगर जो है अटुमेटिक दौरअ बनाई गý है और वर्डपेस के जो लोग है उन्हों ही इसके अंदर में काम किया गया है और यह प्लगिंस तयार की गई है तो दोस्तो सबसे पहले तो मैं आपको इसकी आपको चाहता है तो आप मोल डिटेल्स इसमें देख सकते है यहां पर जाने के बाद में डिस्क्रिप्शन में लिखा गए जेट पैक सिंप्लिफाय मैनेजिंग वर्डपेस साइड बाई गीविंग विजीटर स्टेट्स यानि की जो विजीटर के स्टेटेस है वो आपको बताएगी उसके लिए आपको सिंपली लॉग इन होना पड़े अगर आपकी इमेजस जो है लोडिंग लेने में आपकी ब्लॉग पे काफी टाइम लेती है तो यह सर्वर आपको पोवाइड करता है और उस सर्वर पे यह इमेजस सारे अपलोड कर देगा और जिससे के आपकी वेबसाइड जो है काफी फासली ओपन हैंगी और प्लॉग आपको दिखेगा और लास्ट उप्डेट इसकी जो हुई है तो च बिनों पहले हुई है और आपको बता समेद में लोग है और आपको जाने के बाद में आपको इसकी रेटिंग स्नजर आवह sway होगी फास्टार, रिस फास्स्टार, उसमाट कितने लोग ने भीइ आपकी तादाद में आपको इसके contributor नजर आ रहे होगे तो मैं simply click करता हूँ install now पे और यह जो plugin है install होना जो है शुरू हचकी है installing होने के बाद में हम इसे activate करेंगे और इसके जो तमाम menu है options है इसके बारे में जड़ा discuss करेंगे तो दोस्तो यह जो है install हो चुकी है और मैं इसको active कर देता हूँ यह active हो रही है तो दोस्तो यह plugin upload हो चुकी है install हो चुकी है अब यह हमको कह रहा है कि आपको connect करना है wordpress.com के तो अगर आपने अभी तक wordpress.com के account नहीं बनाया तो आप बना लीजिए और मैं यहाँ पर wordpress.com पर login हो जा रहा हूँ यह जो है directly हुने इस page पर jump करवा देगी जिस page पर wordpress.com है वहाँ पर आपको जाना है और simply login करना है और यह जो page है open source का है यहाँ पर आपको user name आपका डालना है और यहाँ पर password आपका दाना है और मैं यहाँ से इसको login कर देता हूँ और यह आपको यहाँ पर अपरोल के लिए कहेंगा और यह अपरोल आपको यहाँ पर देना है इसको यहाँ पर आपको आपका plan सेलेट कर देना है यहाँ पर मैं जो है कि अपने website के लिए फ्री प्लैन में वीड करूँगा यहाँ पर काफी सारे plan अवेलेबल है लेकिन जहाँ तक की मेरे website का सवाल है तो मैं यहाँ पर फ्री सेलेट करूँगा अब नशिक कर देने के बाद में आप जम कर जाते हैं अपने ब्लॉक पर बंपस और यहाँ पर आप एक्टिव हो जाते हैं active recommended futures यहाँ पर लिखा गया है लेकिन जो है यहाँ पर skip this step कर देता हूँ क्योंकि मैं यह जो वी प्लैन है यहाँ जो भी option है मैं तो यह जो है 24 गंटे बाद आपको सारी की सारा रिपोर्ट देना शूरू कर देगा तो सबसे पहले हम देखेंगे यह पर प्रॉटेक्टट सीकुरिटी के लिए यह जो है और यहाँ पर बैकट आप अपको अपगरेट करना पड़ेगा यह कोई प्लान की आपको जुरूत पड़ेगी स्टैम प्रोटेक्शिन के लिए भी आपको पेड होना पड़ेगा और एक्ट्व प्लगिन्स एक्टिव है हमारे अप्डेट्स के लिए और डाउन टाइम मोनिटरिंग इसे जो है मैं आउन कर देता हूँ इसे आउन करने से आपको फाइदा यह होगा कि जब भी आपकी साइड डाउन होती है तो यह इमेल दौरा आपको पता करवा देगा कि आपकी साइड भी डाउन शड़ रही है और यहाँ पर स्कैनिंग का जो है जो अप्शन वो जो है अप्ग्रेट करने को कह रहा है उसके बाद में एप के जायते हैं और आपको जाना है दोसको यहाँ पर सेटिंग्स में और सेटिंग्स में जाने के बाद में हम जो है अभी ऑप्शन जनरल में है यहाँ पर कनेक्टिंग सेटिंग्स के बारे में हमें कह रहा है तो हम जो है कनेक्ट है वर्लिप्रेस पे औ और नोटिफिकेशन मैंने इसे अन रखा है यह बाई डिकल्ट आउन है जाफिसे न एपिए भी आउन है और एंगेज में लिए तो जो है एड टू पैड है जो इसे अफग्रेड करना पड़ेगा आपको इसके अजर में एक नए फीचर से जो कमिसाइज और यह जो है आपकी खाईड के लिए काफी खाइदे बंद है आपको जो शेरिंग आपको पोस्डों जो है शेयर करना पड़ता है बन्बाइबन जो फीट पर आप जाते है शेयर पर जाते हैं यह तमाम आपशन आप घब्लिश कर देंगे यह आपके जो पोस्ट यह कर देता है तो दोस्तों मैंने यहाँ पे यहाँ पे मैंने शेरिंग में क्लिक कर दिया है यहाँ पे आपके सारे अकॉंट को कनेक्ट कर देना है तो सबसे बहले हम शुरुबात करते हैं connect facebook से और यहां पर यह जो है connecting हो रहा है facebook से और जो आपका जो particular page अपने website जो बनाया गया है ब्लॉक पे social media पे facebook के दावरान तो उस page को आपको connect कर देना है तो मैं कर देता हूँ हमारा जो particular page है website dks.com से और मैं इसे ok कर देता हूँ करने के बाद में यह जो आप connect हो चुके है आपके page पे उसी तरह के से आपको twitter पे करना है linkedin पे करना है थंबलर पे करना है और गूगर प्लस पे कर देना है तो मैं वापस जाता हूँ इस तरह के से आप कर दीजिए अगर मैं इसे अभी करते बैठोंगा तो यह वीडियो काफी लंबा बन पड़ेगा तो यह process जो है मैं बाद में करूंगा और हम जो थे engagement पे थे और यह जो है likes का button आपको provide करता है लेकिन यह उतना फाइदे मन नही है आपके blog को तो इस features को मैं अभी off ही रख दोगा और comments के बारे में यह कह रहा है कि allow commenting with WordPress, Twitter, Facebook और Google तो इसे भी मैं अभी off ही कर देता हूँ क्योंकि अगर इसे मैं on करता हूँ तो यह WordPress यह काफी अच्छा features है लेकिन अभी जो है मुझे इसका कोई मैं इसका उप्योग नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि इसके दोबरह आप Twitter से भी login कर सकते है यह Facebook से भी login करके Google प्लस से भी login करके WordPress से भी login करके आपके blog पे यह comment कर सकत हैं और subscription का है नीचे में subscription मैंने on कर दिया हूँ अब subscription के बारे में मैं आपको बता हूँ तो नीचे में notify कर देता है जब भी कोई comments करता है by email उसे post भी चले जाती है अगर वो notify में mark लगा दे तो ग्रेवतार हवर कार्ट में मैं इसे on कर देता हूँ साइड मैप इससे मैं आप करता देता हूँ क्योंकि मैंने already साइड मैप सब्मिट कर दिया है Google को और चितने साथी तमाम सर्च इंजिन है उन सब को इंचास्ट, distribution, increase, reach and traffic के लिए मैं इसे on रख देता हूँ साइड वेरिपेशन के लिए जो है मैं इसे आप कर देता हूँ कि मैंने already साइड को वेरिफाइड कर चुका हूँ security में हम जाते है, security में यह protect कर रहा है हमारे जो भी ब्लॉक को है और इसके दर में और काफी सरे options हैं उसे आप देख लीजिए अगर आपके कोई काम में हो तो monitor आप आपके साइड को monitor कर सकते है 24 साथ अगर यह 24 घंटा सातों दिन आपके साइड को monitor करेगा यह जो है पेड वर्शन है एकसमेट वाला साइड बैक अप वाला भी है और सिंगल सिंगल साइन ओन वाला भी यह जो है मैं इसे अभी आपी रख देता हूँ अपरेंस में जाते हैं टेल गैलेरी यह भी मुझे अभी मैं इसे नहीं चालू करना चाहता हूँ अगर यह आप इसे on करते हैं तो display images gallery vertically elegant arrangement यह आपको आपकी जो images है media जो है सारा का सारा उसे वह गैलेरी एक बना देता है photon की जो है मैंने आपको कहा था starting में plugin को install करने के पहले ही photon जो यह futures है यह आपकी तमाम images है यह अपने server पर ले जाता है और वहां से यह display कराता है जिससे जो है आपकी site की speed है जो बढ़ जाती है लेकिन मैंने cloudfire पर अपने site को submit करवा है तो वैसी इसकी speed काफी है और carousel display images gallery और इसे में मैं off रख देना चाहता हूँ और extra sidebar widget इसे हम on कर देंगे ताकि जो है हम sidebar widget में यह सारी तमाम चीज़े हम वहाँ पर लगा सकते है widget visibility on है custom CSS on है infinity scroll mobile theme अगर यह काफी अच्छा features है इसके अंदर में अगर आपकी site जो है mobile friendly नहीं है तो आप जो है इसे active करके आपकी mobile को mobile आपकी site को mobile friendly बना सकते हैं यह काफी अच्छा features है जिसके अंदर में लेकिन in future अगर आपकी site अभी यह तो मेरी theme जो है और राइटिंग में जाते हैं यह जो है आपको provide करता है short link के लिए अगर जब भी कोई आपकी link को share करेंगे social media पे तो यह आपको एक short link provide कर देता है आप जब ही जब पोस्ट लिखते है पोस्ट में उपर ही side में जब आपका url होता है उसके side में बस यह बटन आ जाती है और वहां से आप इसको short link करवा सकते हैं जो भी आपकी post है उसको short link वहां से आप कफी करके इसे post करवा सकते है contact forum इसके अंदर में हवाई level है आप इसके द्वारा आपके post के अंदर में जिस जगह पे आप चाहते हो उस जगह contact forum डाल सकते हो तो वह कैसे डालेंगे तो आप जब भी post लिखते हो तो उपर side में media वगरे जो बटनों का option होता है उसके side में contact forum का भी बटन आ जाता है अगर आपको जरुवत है किसी pages में या किसी post में आपको contact forum देने की तो आप इस बटन के दवारा वहाँ से contact forum वहाँ पे edit कर सकते हो और यह जो function है spelling and grammar यह कापी अच्छा function है यह आपको जो आपकी spelling और grammar mistake जो होता है यह आपको बताएगा यह है markdown post comments with link list other styling regular character function mark quickly easy way format text without needed any html code यह भी कापी अच्छा features है post by email यह भी कापी अच्छा features है और beautiful maths और यह जो features है अगर आपका कोई blog maths related या कोई competitive exam related maths related कोई आपका blog है या science related कोई आपका blog है तो जो भी complicated language होती है mathematics में तो यह beautiful maths यह जो function है आप इसका use करके आप वो तमाम जो science है images है आप इसके अंदर में आप डाल सकते हैं तो दोस्तों यह जो plug-in से मैंने तमाम जो features है आपको इसको बता जेए हैं और यह आपके site को काफी मदद करेगा उमीद करता हूँ दोस्तों यह आपको यह हमारा वीडियो पसंदा होगा और आने वाले वीडियो आप में झालस